कल ही किसी माँ ने हमसे पूछा, महाराज धर्म करने का क्या लाभ है और धर्म क्यों करना चाहिए, क्या मिलता है धर्म करने से? इसका उत्तर एक बार गुरुदेव से भी यह प्रश्न पूछा गया था। गुरुदेव ने बड़े पवित्रता और न्यूनतम शब्दों में इसका जवाब दिया। गुरुदेव कहते हैं, कई बार जीवन में ऐसे समीकरण बन जाते हैं जब चारित्रगत विशेषताएं काम नहीं आती। आप कितने पवित्र हैं, कितने सभ्य हैं, कितने सुंदर हैं, कितने शालीन हैं, कितने मंद कसाई हैं, ये जो आपकी चारित्रगत विशेषताएं हैं, जीवन में कई समीकरण ऐसे बनते हैं बंधुओं, ये चारित्रगत विशेषताएं काम नहीं आती। आपका किया हुआ कोई पुरुषार्थ भी काम नहीं आता। देख लीजिएगा, पूर्व भव का पुण्य भी किसी काम का नहीं आता। इसी जीवन में रहते हुए ऐसे भी समीकरण बनते हैं, ऐसे भी समीकरण बनते हैं जब किसी भी संबंध से किसी भी लाभ की अपेक्षा करो और वहां से हमको चला करके हानि उठाना पड़ती है। जब जीवन में ऐसा समीकरण बन जाए कि आपकी कोई भी चारित्रगत विशेषताएं आपके काम ना आ रही हो, आपका पुण्य काम नहीं आ रहा हो, आपका पुरुषार्थ सो गया हो, कोई काम नहीं आ रहा हो, लाख प्रयास करने के बाद भी आपका कोई पुरुषार्थ काम नहीं कर रहा हो, संबंध काम नहीं कर रहे हो, आपकी मानसिकता और बौद्धिक क्षमता भी आपके लिए काम नहीं कर रही हो, धर्म बंधुओं उस समय बहुत काम आता है, बहुत काम आता है। कोई पूछता है धर्म क्यों करना चाहिए, क्यों? आज आपकी चारित्रगत विशेषताएं आपके काम आ रही हैं, पुण्य काम आ रहा है, पुरुषार्थ काम आ रहा है, तब आप ऐसा प्रश्न खड़ा कर सकते हैं, आपको अधिकार है। लेकिन जब ये सब काम नहीं आते बंधुओं, उस समय धर्म काम आता है। उस दिन के लिए, उस वक्त के लिए भी, अपना संसार संभालने के लिए भी संसारी प्राणियों को धर्म जरूर करना चाहिए। नहीं करें तो फिर नहीं करें तो राजा श्रेणिक जैसी अंतिम गति होती है। सब कुछ हाथ में होने के बाद भी कुणिक से परेशान होकर के, अपने ही पुत्र से परेशान होकर के राजा श्रेणिक जैसे आत्मघात कर बैठे। ऐसे कितने परिवारों में इस तरीके के समीकरण बनते हैं। आपके परिवार में इस तरीके की परिस्थितियां आज नहीं आई तो कोई बात नहीं, लेकिन कभी नहीं आएगी ऐसा कौन कह सकता है। जिस समय वो विपरीत परिस्थितियां हमारे जीवन में आएंगी, पुण्य संबंध, पुरुषार्थ और चारित्रगत विशेषताएं काम नहीं कर रही होंगी, उस दिन के लिए आज धर्म करो, ऐसा पूज्य गुरुदेव अपने व्याख्यानों में बार बार कहते हैं। कितना पवित्रतम उत्तर है गुरुदेव का। ऐसे शब्दों के साथ जब गुरुदेव समझाते हैं, ना समझ के दिमाग में भी धर्म की कीमत समझ में आ जाती है।